कि नमस्कार मैं हूँ गाईच्री कुपता और आप देख रहे हैं इस्पेन नाइन यूर्ज और एक बार फिर से मैं आपके सामने अप्राखास प्रोग्राम लेकर हाजिर हो बात करूंगी उंडा के विधायक राजा भया की चीहां मैं लगातार अपने कई प्रोग्राम में राजा भया का जारा जिक्र कर रही हो करना बनता है भाई क्योंकि आगामी 30 नमबर को वो अपने सियासत के 25 साल पूरे करेंगे और ऐसे में कहीं ना कहीं उनका एक आगाज होगा नई पार्टी बनाने को लेकर और उनकी पार्टी का नाम भी फिलाल सुर्खियों में बना हुआ है । ने पर राजा भया 2000 की नाम की पार्टी का नाम हूगा लेकिन फिलाल अभी रिजल्टरेश़lav को बनाफेडार को मैंने अब ऐसे ही मतले मेललेकर आएंगे लखणons में योपी की नासारी लखणों म प्रताफ गड़ और आसपास के चेट कहश्led को चोड Claus कोमसिया नहीं यूद्ऽ कोई दर्किनार नहीं कर सकता है चाहे वह इंश्या स्यम्योंगी उफेंगस्अ बीजेपी होous nevertheless BESPA हो को सपा हो चाहे कोई भी नेता हो कोई भी धर किनार नहीं कर सकता उस रसूप को उस पैट को उस वर्चस को उस यासी कारिकुषर्टा को जो की राजा भाया के पास है अब इसी बल्बूते राजा भाया जो हैं अब आपनी पार्टी का अलान करने वाले हैं अगामी 30 समबर को बहुत बहुतिन तरीके से अलान करेंगे और कहा जा रहा है कि इसमें सैक्रो लोग पहुचेंगे और सिर्फ उस्ताप प्रजिस नहीं बल्कि देश की अलग अलग राज्यों से अगर में नौर्थ इंडिया की बात कुर्वादस्तान, मंद्य प्रिज शक्तिसगर्ड इसमें बहुत से राज्यों के साथ उनका उनके सुख में या उनके पार्टी का जलान होगा उसमें शरीक होंगे और एक मजबूती देंगे राजा भाईया को यह जो भव्यायोजन होने वाला है का मितिस नमबर को कहा जा रहा है यह कहीं ना कहीं विरोधियों को अपनी ताकत कि विछेपी के नरमी है जला कि अखले शारों से उनकी कहीं कहँतास जाएं मायवड़ी से उनकी पन्नी नहीं है कुखिए लगाया गया था और इसे में उनकी नजदी क्या ही है दून्या तो नहीं कहेंगे हैं तूल मिलाकर तो आसे में जहां तक राजा भूरा चारही है कर पुरे प्रदेश प्रचार प्रसार किया जाए अब देखना होगा कि स्युपाल और राजा भाईया दोनों की पार्टी का क्या अंजाम होता है लेकिन फिलहाल जो आई है खबर ये कहा जा रहा है कि राजा भाईया जो है अब उनके जो एमर्सी है यह अक्षे प्रताप सिंग सबसे करीबी है अक्षे प्रताप सिंग उंको जिम्मेदारी दी गई है झाले कर सबकुछ या माई लँट असके लखनों में यहिं। सब्सक्राइब करने के लिए कई प्रतिनिदियों से भी मुलाकात कर रही हैं के मुलाकात का दौर जारी है सब्सक्राइब करने के लिए के लिए उनके लिए के लिए के लिए उनके लिए कोशिश कर रहे हैं और एक मजमाज उटाएंगे वह लखनो में सब्सक्राइब करेंगे राजा भया की ताकता की राजा भया में बहुत है तंब आसे में 30 लंबर को पार्टी का अलान होगा और राजा भया अपना बाहुबल दिखाएंगे और कहीं नहीं यह राजा भया की अग्री परिक्षा होगी कि जो नाम और रसुक उनका पना हुआ है प्रताब गड़ में वह नाम रसुक उत्ताब प्रदेश में क्या चल पाएगा अलाकि जब करेंगे देश की बाहुबली यह उत्ताब प्रदेश की बाहुबली तो उसमें एक नाम राजा भया का भी सामने आता है तो इससे कहीं नकिए तो आप लगा सकते हैं कि निर्दलिये विधायक रही है वहाला कि विचेपी से लेकर सपासरकार में मंत्रिक पद्द का स्वात तो चश चुके हैं लेकिन काई विवाद से उनका नाता जुड़ा है तेर भी देखें कुंडा की जनता उनमें कितनी सिंधा रखती है कि हर बार उनको जिता रेती है और वहाल निर्दलिये विधायक बन जाते हैं और हर पार्टी को नकोई जो है उनको अपने खेमे में ले पर आपको लाजिप रजपूथ है राणास सिंह कुछ थाकुरू पर अब इस इन दो जो चेहरों के वीछ पैचान है इनकी चाहरा की दाजचनिती यह तो तीनों की बहुत पुराणी है योगी आधितनात की राधनास सिंह की और अरभया की राजफंवी सिटती बहुत पु अब ऐसे में बिजेपी का राजपूतर पर ज़्यादा प्रोकस है तो राजब भीया को भी अपना वजूद बचाना है ऐसा कहा जा रहा है इसी दिए पार्टी बना रहे हैं हलाकि राजब भीया कहते हैं अब अब देखना होगा कि वह सबी को सास में लेकर चल पाते हैं को उ सब्सक्राइब के लिए कुछ ना कुछ किया है करते भी राते हैं लेकिं उन्हें राजपूत एक चहरा माना रहता है उस राजपूत चहरे सो बाहर आके कैसे वह सब के लिए एक चहरा बन पाते ही यह देखने वाली बात है और देखना हो आगामी 30 नमंबर को क्या आखिर सब्सक्राइब के अपने नाम से कहीं ना कहीं अपना एक और रखा हुआ है करद देखने नाम से कहीं आखिर यह देखने वाली बात है